वेब सेरी स्टोरिक्स पर पजंस दिल लाइव विफोर हर आइस इस कहानी की शुरुआत होती है डायना मैकफी से वो हाई स्कुल की स्टुडेंट है बड़ी कलपना शील है खयालों की दुनिया में रहती है कभी कभी बड़ा रैश भी हैप करती है इन सब के साथ यह बड़ी वाइल्ड है उसे अपनी एडिल लाइफ शुरू होने का बड़ी बिजबरी से इंतिजार है आजकल वो अपने हाई स्कुल के खत्म होने का इंतिजार कर रही है धुमरपान करते हुए अपनी दोस्त के साथ बैठी है बाद में डैना की मा आकर उसे ले गई अगले दिन जब डैना अपनी फ्रेंड मौरीन के साथ वाश्रूम में थी तब इन दोनों ने कुछ आवाजे सुनी दोनों डर गए तब ही वाश्रूम के एक हिस्से में माइकल गन लिये निकला उसने किसी को मार दिया है इसके बाद हम देखते हैं कि स्कूल में मा स्केल पर किलिंग हुई है चारों तरफ लाशे है इसे में डैना की माँ से ढूरते हुए डैना डैना चला रही है तब ही डैना स्कूल के बिल्डिंग से निकलती है कहानी अब इन सब से काफी आगे निकल चुकी है अब डायना बहुत बड़ी हो गई है वो एक इनवर्सिटी में हिस्टी प्रोफेसर है अपने हस्बेंट पॉल के साथ रहती है पॉल भी प्रोफेसर है डायन जब सिकूल में थी तब उसके स्कूल में Paul ने एक स्पीच दी थी वो स्पीच Power of visualization के बारे में थी इस स्पीच में पॉल ने वताया था कि कैसे एक कोई अपना future खुद ही बना सकता है डायन की बेटी है एमा एमा को देख कर डायन बड़ी खुश हो जाती है कई बर जब एमा खानी के टेबल पर कुछ खा रही होती है तब डायना उसे देखती रह जाती है आज हमेशा की तरह डायना ने एमा को स्कूल के लिए तैयार किया है इसके बाद वो अपनी कार में उसे स्कूल छोड़ने गई जबकि पॉल अपनी बाइसिकल से अपने ऑफिस पर इन सब में एक बात है जो डायना को सुनी नहीं देती आज उसकी फ्रेड एमेंड़ा उससे मिलने आयी है मने बठाया बैतनी न मुझे कहा है कि एमा को स्कूल में फिर से ट्रबल हो रही है या इनकी बातों से पता चलता है कि डायना स्कूल के दिनों में किसी लड़के क किस तरह डायना उस लड़के को मारती है उसके बाद उससे पselves पुलिस सेशन बाद को ड्राइविंग हैती दोनों की दोरी दोस्ती बड़ी कह रही है यह दोनों उसने चारो तरफ लाशों को देखा था एक दिन एमा की स्कूल से डायना को एक फोन आया है नन्ज जो कि स्कूल को चलाती है उन्होंने डायना को बला कर एमा के बारे में कम्पलेण की एमा अकसर क्लास से गायब हो जाती है उसका behavior और बागी बच्चों की तरह normal नहीं है Flashback में में दिखाया जाता है कि 15 साल पहले जब Michael gun लिये खड़ा था तब उसने कहा था मैं तुम दोनों में से किसी एक कुमारूंगा तुम दोनों decide कर लो कि किसे मरना है उसे में Maury ने कहा था कि वो अपनी जान देने को तयार है इस पर Michael ने डायना से पूचा था तुम क्यों नहीं मर सकती इधर प्रेजिन में डायना एमा को आईस्क्रीम खिलाते हुए कहती है तुम्हें स्कूल में ऐसे छिपना नहीं चाहिए एमा ने खा आप हमेशा मुझे से नफरत करती हो आप मुझे पसंदी नहीं करती डायना ने उसे समझाने की कोशिश की अचानक से दोनों यहां से जाने लगे जब डायना कार में बैठने को थी तब उसने पॉल को किसे और लड़की के साथ देखा डायना पॉल को कंफर्ण करने में हेसिटेट कर रही थी वो स्ट्रीट के बीच में खड़ी थी यहां एक ट्रक आकर उसे हिट कर दिता है जब उसे हॉस्पिटल ले जाया गया तब डायना ने महसूस किया कि उसे ज़्यादा चूट नहीं महुची है इसमें डायना को अपना स्कूल टाइम याद आया जब वो अबोर्शन करानी को थी मारकस के साथ उसकी रिलशिंशिप थी उस समय उसे काफी कॉम्प्लिकेशन का सामना करना पड़ा था यंग डायना जब मौरीन के साथ थी तब उसनी कहा था मेरा सपना है कि मेरी बेटी का नाम एमा हो कोई दिनों बाद हम देखते हैं कि डायना के स्कूल में मेमोरील रखा गया है वो शुटिंग के जिसमें कई लोग मारे गए थे उसके पंदरा साल पूरे हो गए है डायना फूल लिए स्कूल के अंदर जाती है जब वो अंदर जाने को थी तब यहां के स्टाफ ने उससे पुछा क्या तुम सर्वाइबर्स में से एक हो डायना ने स्माइल किया और अंदर चली गई उसने फूल को कुछ जगों पर रखा वो इन फ्लार्स को डेस्ट पर भी रखती है इसके बाद वो उस वाश्रूम में जाती है इस वाश्रूम भी गन से शूटिंग हुई थी जहां माइकल था यहां दोनों जब मौरीन के साथ थी तब इन्हें माइकल दिखा था इसी मॉमेंट पर डायना को कॉल आया है यह बताने के लिए कि एमा आय स्कूल से मिसिंग है जब एमा के स्कूल पहुँची तब उसे यहां बताया गया कि पास के जंगल में पिंग कलर की क्लोफिंग मिली है डायना तेजी से जंगल की तरफ जाती है वो एमा का नाम लेकर उसे पुकारती है इतने में एमा उसके सामने अपेर होती है उसके तुरंद बाद ही वो गायब भी हो जाती है इसके बाद हमें फ्लेश बैक में ले जाया जाता है वहाँ जहां माइकल गन लिये खड़ा था वो मौरीन और डायना से पूछता है तुम दोनों में से कौन मरना चाहता है जब मौरीन ने अपना नाम लेया तो माइकल ने डायना से सवाल किये तुम्हें क्यों जिन्दा रहना चाहिए इसके बाद डायना निगा तुम मुझे शूट कर दो इसके बाद माइकल ने डायना को शूट कर दिया था मौरिन दिवार के सहारे बैट कर डायना को मारते हुए देखती है तभी प्रेजन्ट में हमें डायना एमा को जंगल में ढूरते हुए देखती है जबकि फ्लैश बग में हम देखते हैं कि मरने से पहले डायना अपने फ्यूचर का सपना देख रही है अन्त के सीन में डायना जब स्कूल के अंदर जाती है मेमोरिल एवेंट पर तब यहां के स्टाफ ने उससे पूछा क्या तुम सर्वाइवर्श में से एक हो डायना ने इसके बाद स्माइल दी और नामें जवाब दिया इसके बाद वो स्कूल के अंदर जाती है और फिल्म यही समाप्त हो जाती है अंत में फिल्म एबरप्ट एंडिंग के साथ समाप्त होई फिल्म में यह नहीं दिखाएगा कि स्कूल में जो लास केल पर किलिंग होई वो किस वज़े से होई इतने सारे लोगों को किसने मारा माइकल क्यों लोगों को मार रहा था उसने क्यों डायना और मौरीन में से किसी एक को ही मारने को का पर जब डायना ने खुद का चुनाव किया तब मरते वक्त उसे याद आया कि वो एमा नाम की बेटी चाहती थी उसका Paul पर भी crush था इसके इर्दगेर्द उसने अपना future देखा जिसमें Paul उसका पती है जबकि Emma उसकी बेटी थी जब Diana स्कुल के अंदर जाती है और उसे पुछा जाता है कि क्या वो survivors में से एक है तब वो ना कहती है पर उसके चेहरे पर smile है ये इस बात को दर्शाता है कि Diana को मरते वक्त इस बात की खुशी थी कि अपनी फ्रेंड मौरिन की जान बचाने के लिए उसने ऐसा चुनाओ किया उसे इस बात की खुशी है कि मौरिन उसकी वएसे बच गई उसने अपने आप को sacrifice किया था आंत में फिल्म कई सवालों के साथ समाप्त होगी खुशी है तो फिर मिलेंगे जिन्दगी के एक इसी नए मोड पर